अस्सलाम वालेकुम। आज हम डिस्कस करेंगे light Independent Phase या जिसको Dark Reaction भी कहा जाता है और Calvin Cycle भी कहा जाता है। ठीक है, ये जो रिएक्शन है Dark Reaction, वो ज़्यादातर Calvin Cycle के नाम से क्या है, मशहूर है। इसको light Independent Phase भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर लाइट की ज़रूरत नहीं होती है। और Dark Reaction इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये अंधेरे में भी हो सकता है। और जो Calvin Cycle इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसको Melvin Calvin और उसके को वर्कर ने university of California में क्या किया था, इसको एक्सप्लोर किया था, यानी इसको एक्सप्लेन किया था। ठीक है, अब यहाँ पे इस जो Calvin Cycle को चलने के लिए कुछ प्रोडक्ट्स की ज़रूरत होती हैं। ठीक है, कुछ प्रोडक्ट्स की ज़रूरत होती है। एक है प्रोडक्ट ऑफ light reaction. जो प्रोडक्ट ऑफ light reaction में हमारे पास क्या आता है, एक आता है एटीपी और दूसरा हमारे पास क्या है, एनएडीपीएच। ये दोनों किसके प्रोडक्ट है, हमारे पास light reaction की प्रोडक्ट हैं। और उसके साथ साथ हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड भी होना ज़रूरी है इस साइकिल को चलने के लिए। ठीक है, Calvin Cycle की जो को चलने के लिए हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड और जो light reaction के प्रोडक्ट होना ज़रूरी है। ठीक हो गया। अब जो Calvin Cycle के अंदर थ्री फेज़ पर ये साइकिल, पूरा साइकिल मुश्तमिल होता है। ठीक है, Calvin Cycle कितने फेज़ पर मुश्तमिल होता है, थ्री फेज़ पर। फेज़ नंबर वन हमारे पास आता है carbon fixation, दूसरा हमारे पास आता है रिडक्शन, और तीसरा हमारे पास Calvin Cycle के अंदर आता है regeneration of CO2 acceptor. ठीक हो गया। अब सबसे पहले हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे carbon fixation को, उसके बाद हम रिडक्शन पे आएंगे, उसके बाद हम regeneration of CO2 acceptor के ऊपर आएंगे। तो सबसे पहले अगर देखें कि carbon fixation क्या है, तो carbon fixation हमारे पास जो रिबुलोज बिसफॉस्फेट एक मॉलिक्यूल्स हैं जो कि फाइव कार्बन कंटेनिंग एक मॉलिक्यूल है। रिबुलोज बिसफॉस्फेट हमारे पास क्या है, फाइव कार्बन कंटेनिंग एक मॉलिक्यूल्स हैं जो कि क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सेप्ट करता है। ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड को अपने पार्ट बना लेता है। उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, carbon fixation. इसीलिए इस रिबुलोज बिसफॉस्फेट को क्या कहते हैं, CO2 acceptor भी कहा जाता है। अब जो रिबुलोज बिसफॉस्फेट कार्बन डाइऑक्साइड को अपने पार्ट बनाने के लिए एक एंजाइम की ज़रूरत होती है। ठीक है, उस एंजाइम का नाम हमारे पास क्या है, रिबिस्को। रिबिस्को एंजाइम क्या करता है, जो रिबुलोज बिसफॉस्फेट और CO2 को क्या करते हैं, आपस में मिलाते हैं और हमारे पास क्या बनते हैं, Six carbon containing three molecules बनते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे one two three four five six, अब यहाँ से थ्री कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल आ रहे हैं और यहाँ पे हमारे पास फाइव कन-, फाइव कार्बन कंटेनिंग रिबुलोज बिसफॉस्फेट के कितने मॉलिक्यूल्स हैं, थ्री मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पे five carbon containing three molecules, three five ज़ा फिफ्टीन, और यहाँ से हमारे पास थ्री कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल्स आ रहे हैं और इसके अंदर कितने कार्बन्स हैं, यहाँ पे थ्री कार्बन, यहाँ पे थ्री कार्बन्स और यहाँ पे फिफ्टीन कार्बन, तो टोटल हमारे पास कितना हो गया, एटीन, एटीन कार्बन हमारे पास हो गए और यहाँ पे six molecule, six carbon containing molecules बन गए हैं। इन दोनों, ये दोनों जब आपस में मिला है तो हमारे पास क्या बना है, सिक्स कार्बन कंटेनिंग मॉलिक्यूल्स। अब कितने बनेंगे यहाँ पे, थ्री, क्योंकि यहाँ पे क्या है, टोटल का कार्बन हमारे पास क्या है, एटीन होगा, थ्री कार्बन डाइऑक्साइड से और फिफ्टीन यहाँ रिबुलोज बिसफॉस्फेट से, ठीक है। अब जो यहाँ पे सिक्स कार्बन कंटेनिंग थ्री मॉलिक्यूल्स, तो थ्री सिक्स हमारे पास एटीन हो गए। अब ये जो सिक्स कार्बन कंटेनिंग मॉलिक्यूल्स हैं ये बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हैं, यानी कि ये एग्जिस्ट नहीं करता, ये जल्दी से ब्रेकडाउन होके थ्री फॉस्फोग्लिसरेट के अंदर कन्वर्ट होता है। ये यहाँ सेंटर से ब्रेकडाउन होगा, थ्री कार्बन इस साइड पे और थ्री कार्बन इस साइड पे। अब इसीलिए इस जो सिक्स कार्बन कंटेनिंग जो मॉलिक्यूल हैं उसको Calvin Cycle के अंदर इसको शो नहीं करते, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हैं, जिसकी वजह से ये फ़ौरन से ब्रेकडाउन होकर हमारे पास क्या बनते हैं, थ्री फॉस्फोग्लाइसरेट। अब जो सिक्स कार्बन कंटेनिंग जो मॉलिक्यूल्स हैं सेंटर से ब्रेकडाउन होगा तो हमारे पास three carbon containing one two three, three carbon containing हमारे पास कितने मॉलिक्यूल बनेंगे, सिक्स मॉलिक्यूल्स बनेंगे, ठीक है। जब six carbon containing molecule breakdown होगा, ठीक है, तो हमारे पास कितने बनेंगे, थ्री कार्बन कंटेनिंग सिक्स मॉलिक्यूल्स बनेंगे। यहाँ पे थ्री था तो यहाँ पे सिक्स बन गए, क्योंकि यहाँ पे सिक्स कार्बन था, यहाँ पे हमारे पास थ्री कार्बन कंटेनिंग मॉलिक्यूल्स बन गए और उसका नाम हमारे पास क्या है, थ्री फॉस्फोग्लाइसरेट, ठीक है। अब जो थ्री फॉस्फोग्लाइसरेट है वो किसके साथ रिएक्ट करेगा, एटीपी। यहाँ पे एटीपी ऐड होगा, ठीक है। अब जब यहाँ पे सिक्स मॉलिक्यूल ऑफ थ्री फॉस्फोग्लाइसरेट हैं तो यहाँ से कितने एटीपी आना चाहिए, सिक्स एटीपी। यहाँ से जब सिक्स एटीपी थ्री फॉस्फोग्लाइसरेट के साथ रिएक्ट करेंगे तो हर थ्री फॉस्फोग्लाइसरेट के जो मॉलिक्यूल्स के ऊपर एक फॉस्फेट अटैच होगा, ठीक है। और जो थ्री फॉस्फोग्लाइसरेट है वो हमारे पास कन्वर्ट होगा किसके अंदर? वन थ्री बिस फॉस्फोग्लाइसरेट के अंदर, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ कार्बन नंबर हमारे पास किसके ऊपर मौजूद था? थ्री के ऊपर एक एटी एक फॉस्फेट मौजूद था। और यहाँ पे हमारे पास क्या हो गए? कार्बन नंबर वन और कार्बन नंबर थ्री दोनों पे हमारे पास फॉस्फेट मौजूद है, जिसकी वजह से इस मॉलिक्यूल्स को हम क्या कहते हैं? वन थ्री बिस, यानी कि बाय मीन्स दो, वन थ्री बिस फॉस्फोग्लाइसरेट कहेंगे, ठीक है। और ये जो थ्री फास्फोग्लाइसरेट है हमारे पास किसके अंदर कन्वर्ट हो गया? वन थ्री बिस फास्फोग्लाइसरेट के अंदर कन्वर्ट हो गया by the addition of phosphate from ATP. और जो एटीपी है वो कन्वर्ट हो गया किसके अंदर? एडीपी के अंदर, यानी एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट कन्वर्ट हो गया एडेनोसिन डाइफॉस्फेट के अंदर, ठीक हो गया। अब यहाँ पे जो वन थ्री बिस फॉस्फोग्लाइसरेट हैं इसके ऊपर क्या ऐड होगा? हाइड्रोजन, ठीक है। अब यहाँ पे वन थ्री बिस फॉस्फोग्लाइसरेट हैं उसके ऊपर हाइड्रोजन ऐड होगा, तो यहाँ पे सिक्स मॉलिक्यूल्स ऑफ क्या है हमारे पास? वन थ्री बिस फॉस्फोग्लाइसरेट मौजूद हैं। तो यहाँ से सिक्स एन ए डी पी एच के मॉलिक्यूल्स आने चाहिए, क्योंकि यहाँ पे क्या है? Six molecule of one three bis phosphoglycerate हैं, तो हर मॉलिक्यूल्स के ऊपर एक हाइड्रोजन ने ऐड होना है। तो सिक्स N A D P H यहाँ से आएंगे, ठीक है, और यहाँ पे वन थ्री बिस फॉस्फोग्लाइसरेट के ऊपर एक हाइड्रोजन ऐड करेंगे। तो यहाँ पे वन थ्री बिस फॉस्फोग्लाइसरेट के ऊपर एक हाइड्रोजन ऐड होने के लिए यहाँ से एक फॉस्फेट को निकलना पड़ेगा, ठीक है। कार्बन नंबर वन से यहाँ से क्या होगा? फॉस्फेट निकल जाएंगे। जब फॉस्फेट यहाँ से निकल जाएंगे तो हमारे पास एन ए डी पी एच से हाइड्रोजन आके यहाँ पे अटैच होगा, ठीक है। तो हाइड्रोजन की जो एडिशन की जो प्रोसेस को क्या, क्या कहते हैं? रिडक्शन कहते हैं। सेकंड फेज हमारे पास रिडक्शन का प्रोसेस होता है, इसीलिए इस साइकिल के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे जब एन ए डी पी एच से एक हाइड्रोजन आके कहाँ पे वन थ्री बिस फॉस्फोग्लाइसरेट के जो मॉलिक्यूल्स के ऊपर अटैच होगा, तो जो एन ए डी पी एच है वो किसके अंदर कन्वर्ट होगा? N A D P plus के अंदर कन्वर्ट होगा, ठीक है। यहाँ से हाइड्रोजन रिमूव हुआ है और जाके वन थ्री बिस फॉस्फोग्लाइसरेट के ऊपर क्या हुआ है? ऐड हुआ है। और जो सिक्स N A D P H के molecule six N A D P plus के अंदर कन्वर्ट हो गया, और यहाँ पे जो सिक्स मॉलिक्यूल था किसके? वन थ्री बिस फॉस्फोग्लाइसरेट, और हर जो मॉलिक्यूल से एक एक फॉस्फेट निकल गए हैं, तो कितने फॉस्फेट यहाँ से निकलना चाहिए? सिक्स। तो सिक्स फॉस्फेट यहाँ से निकल रहे हैं और जो सिक्स हाइड्रोजन यहाँ पे ऐड हो रहे हैं, और जो वन थ्री बिस फॉस्फोग्लाइसरेट है वो हमारे पास कन्वर्ट हो गया है ग्लाइसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट के अंदर, जिसको जी थ्री पी भी कहा जाता है, ठीक है।
अब यहाँ पे जितने भी जो डॉट्स हैं, ये जो डॉट्स पूरे साइकिल के अंदर शो किया हुआ है वो किसको शो करता है, नंबर ऑफ कार्बन को, ठीक है। और जो सेकंड फेज है हमारे पास क्या है, रिडक्शन। अब रिडक्शन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें क्या होता है, कोई भी मॉलिक्यूल्स हाइड्रोजन को क्या करता है, गेन करता है, इलेक्ट्रॉन को गेन करता है और ऑक्सीजन को क्या करता है, लूज करता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो रहा है हमारे पास एन ए डी पी एच से हाइड्रोजन ऐड हो रहा है किसके ऊपर, वन थ्री बिस फास्फोग्लाइसरेट के ऊपर। इसीलिए इस जो रिएक्शन को, इस स्टेप को हम क्या कहते हैं, रिडक्शन फेज कहते हैं। Reduction phase of Calvin cycle के जो रिडक्शन फेज है, जो कि सेकंड फेज ऑफ क्या है, Calvin Cycle है। अब यहाँ पे हमारे पास ग्लाइसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट हैं, उसके कितने मॉलिक्यूल्स हैं, सिक्स मॉलिक्यूल, ठीक है। अब यहाँ से एक मॉलिक्यूल्स निक, निकलते हैं, ठीक है, बाहर पूरा साइकिल से निकल जाते हैं। क्यों? क्योंकि इसी एक मॉलिक्यूल ने आगे जाके क्या बनाना है, शुगर बनाना है, ठीक है। अब ग्लाइसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट के एक मॉलिक्यूल्स निकल गए तो सिक्स में से कितने बच गए, बाकी फाइव, ठीक है, फाइव। अब जो फाइव है वो इस साइकिल के अंदर रहता है और एक क्या होता है, यहाँ से निकल जाता है। अब जो फाइव जी थ्री पी के मॉलिक्यूल्स इस साइकिल पे मौजूद हैं वो क्या करेगा, दोबारा से रिबिलोज बिसफॉस्फेट को बनाएगा, क्योंकि इस साइकिल ने दोबारा चलना है, ठीक है। अब दोबारा सी ओ टू की जो एक्सेप्टर को तो मौजूद होना चाहिए साइकिल के अंदर, ताकि ये पूरा साइकिल दोबारा से चले और हमारे पास फिर से क्या बने, जी थ्री पी के मॉलिक्यूल्स यहाँ पे बने और शुगर हमारा जो मेन जो टारगेट है वो क्या बने, शुगर बने, ठीक है। अब यहाँ पे जो जी थ्री पी के कितने मॉलिक्यूल बच गए, फाइव, क्योंकि एक यहाँ पे निकल गए हैं, ठीक है। अब जो फाइव जी थ्री पी के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक ऐसा सीरीज ऑफ रिएक्शन से गुजरेंगे, ठीक है। सीरीज ऑफ रिएक्शन, यहाँ पे डबल एरो मैंने इसीलिए शो किया है क्योंकि सीरीज ऑफ रिएक्शन को समझाने के लिए, ठीक है। जो five molecules three carbon containing, one two three, ये सीरीज ऑफ रिएक्शन से गुज गुजरेंगे। गुजरने के बाद एक मॉलिक्यूल बनेंगे हमारे पास, उसका नाम क्या है, रिबिलोज फॉस्फेट, ठीक है। अब जो रिबिलोज फॉस्फेट क्या है, ये एक ऐसा मॉलिक्यूल है जिसके अंदर कितने कार्बन होते हैं, फाइव कार्बन होते हैं, one two two three four five, ठीक है। अब जो फाइव हमारे पास मॉलिक्यूल्स थे थ्री कार्बन कंटेनिंग, ये कन्वर्ट हो गया फाइव कार्बन कंटेनिंग मॉलिक्यूल्स के अंदर। तो कितने मॉलिक्यूल बनेंगे हमारे पास, थ्री। यहाँ पे फाइव था थ्री कार्बन कंटेनिंग, लेकिन यहाँ पे थ्री मॉलिक्यूल्स बन गए फाइव कार्बन कंटेनिंग, ठीक है। इस कंसेप्ट को समझना है।
अब यहाँ पे हमारे पास कितने बन गए? Three molecules of five carbon containing molecules बन गए। अब जी थ्री पी किसको बना रहे? दोबारा से सी ओ टू एक्सेप्टर को, यानी कि रिबिलोज बिसफॉस्फेट को बना रहे हैं, ठीक है। अब रिबिलोज बिसफॉस्फेट की जो को बनाने की जो फेस हैं Calvin Cycle की, उसको क्या कहते हैं? Regeneration of C O two acceptor. ये क्या है? Third phase of Calvin cycle है, जो कि क्या बनाता है? सी ओ टू एक्सेप्टर को बनाता है, ठीक है, दोबारा से रिबिलोज बिसफॉस्फेट को। इसीलिए इस जो थर्ड फेज को क्या कहते हैं हम? Regeneration of C O two acceptor. अब जी थ्री पी के मॉलिक्यूल पहले किसके अंदर कन्वर्ट हो गया? रिबिलोज फॉस्फेट के अंदर। ये क्या है? फाइव कार्बन कंटेनिंग मॉलिक्यूल्स हैं। अब इसके ऊपर क्या होगा? फिर से थ्री ए टी पी इसके साथ रिएक्ट करेंगे और जो थ्री ए टी पी से फॉस्फेट निकल के आएंगे कहाँ पे? रिबिलोज फॉस्फेट के ऊपर। और जो रिबिलोज फॉस्फेट है वो हमारे पास कन्वर्ट होता है किसके अंदर? रिबिलोज बिसफॉस्फेट के अंदर, ठीक है। इसके ऊपर एक ऑलरेडी फॉस्फेट मौजूद था, ठीक है, कार्बन नंबर वन के ऊपर यहाँ पे ऑलरेडी एक कार्बन एक फॉस्फेट मौजूद हमारे पास था, ठीक है। अब यहाँ थ्री ए टी पी के मॉलिक्यूल से क्या हो गए हैं, यहाँ से फॉस्फेट निकल के आए हैं, ठीक है, किसके ऊपर ऐड हुआ है? रिबिलोज फॉस्फेट के ऊपर। और रिबिलोज फॉस्फेट हमारे पास किसके अंदर कन्वर्ट हो गया? रिबिलोज बिसफॉस्फेट के के अंदर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कार्बन नंबर वन और कार्बन नंबर फाइव दोनों के ऊपर हमारे पास क्या मौजूद हैं? फॉस्फेट मौजूद हैं। और जो थ्री ए टी पी के मॉलिक्यूल्स हमारे पास किसके अंदर कन्वर्ट हो गया? थ्री ए डी पी के अंदर कन्वर्ट हो गया। और इस तरह यह साइकिल क्या हो गया, यहाँ तक यहाँ पे कंप्लीट हो गया। और दोबारा से हमारे पास क्या बन गए? रिबिलोज बिसफॉस्फेट बन गए, जो कि क्या है? सी ओ टू एक्सेप्टर। और दोबारा से ये सी ओ टू के साथ रिएक्ट करेंगे, carbon fixation का प्रोसेस होगा। और carbon fixation के प्रोसेस होने के बाद ये पूरा साइकिल फिर से चलेंगे। चलने के बाद फिर से एक जी थ्री पी के मॉलिक्यूल्स बनेंगे। फिर जो जी थ्री पी के मॉलिक्यूल्स है वो आपस में मिल के क्या बनेंगे? हमारे पास शुगर बनाएंगे, ठीक है। अब जो पूरा जो यहाँ पे हमारे पास एक जी थ्री पी के मॉलिक्यूल बनाने के लिए, ठीक है, कितने ए टी पी की ज़रूरत हो गई? सिक्स ए टी पी यहाँ पे यूज़ हुआ है, थ्री ए टी पी यहाँ पे यूज़ हुआ है, तो टोटल नाइन ए टी पी के मॉलिक्यूल्स की ज़रूरत होती है किस को बनाने के लिए? एक जी थ्री पी के मॉलिक्यूल को बनाने के लिए। सिक्स एन ए डी पी एच के मॉलिक्यूल की ज़रूरत होती है, ठीक है, और थ्री कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल की ज़रूरत होती है, ठीक है। Three carbon dioxide, nine A T P, ठीक है, सिक्स यहाँ पे, थ्री यहाँ पे, और सिक्स एन ए डी पी एच के मॉलिक्यूल की ज़रूरत होती है वन जी थ्री पी की मॉलिक्यूल्स को बनाने के लिए। इस तरह ये पूरा Calvin Cycle के जो प्रोसेस हैं वो चलता रहता है।
ठीक है। First phase of Calvin cycle is carbon fixation, second is reduction और third is regeneration of CO2 acceptor. तो ये थी आज की हमारी जो टॉपिक Calvin Cycle के हवाले से हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।